वेलकम to Marvel future fight India. चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं SOLO LEVELING की मैं बात करूँगा। तो SOLO LEVELING एक नेटमार्बल का गेम है मार्वल फ्यूचर फाइट की तरह, जिसको हम लोग यहाँ पर खेल के देखने वाले हैं। तो इस गेम को जैसे ही मैं इंस्टॉल करता हूँ, स्टार्ट करता हूँ, ये काफ़ी ज़्यादा लोडिंग लेता है। आ, पता नहीं ये लोडिंग क्यों लेता है, लेकिन ये लोडिंग बहुत ज़्यादा लेता है। और बीच बीच में इसके सर्वर ठीक वैसे ही काम कर रहे थे जैसे हमारे मार्वल फ्यूचर फाइट के सर्वर करते हैं, ठीक उसी के, क्योंकि इसका गेम डेवलपर सेम है ना, तो दिक्कतें, प्रॉब्लम और सर्वर और नेट कनेक्शन का इशू तो सेम तो रहेगा ही,
सही बात है।
है कि नहीं बात। तो इसी बात पर लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। अब आगे चलते हैं। तो यहाँ पर मैं SOLO LEVELING का, और ये सीन कुछ ऐसा होता है। और यहाँ पर मैं जब मैं इस गेम को स्टार्ट कर रहा था तब ये बीच बीच में लैग कर रहा था काफ़ी हद तक, और काफ़ी बार दो तीन बार इसको रिस्टार्ट भी करना पड़ गया। जी हाँ, रिस्टार्ट करना पड़ गया। काफ़ी बार स्क्रीन ब्लैंक हो गई थी, काफ़ी बार आवाज़ नहीं आ रहा था, बहुत सारे इश्यूज़ है इसके अंदर में। पता नहीं मेरे फ़ोन में हो रहा है कि सबके फ़ोन में होता है, लेकिन काफ़ी सारे इश्यूज़ है। स्टोरी लाइन ठीक है, बहुत अच्छा है। ऊपर से यहाँ पर मैं एक लड़का दिखाया जाता है जो पोर्टल की तरफ जा रहा होता है, पोर्टल के अंदर चले जाते हैं। चले जाने के बाद में यहाँ पर अचानक स्क्रीन पूरी ब्लैक हो गई है और ये ऐसे कुछ देर तक रहता है। उसके बाद में यहाँ पर हम लोग कैरेक्टर को चूज़ कर लेते हैं। कैरेक्टर यहाँ पर इसको मैं मूव करता हूँ we pad के थ्रू, लेफ्ट राइट आगे पीछे ऊपर नीचे हर तरफ इसको मूव करने की कोशिश करता हूँ, ताकि ये लैग कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये सही से चेक करने के लिए। तो इसको round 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 जब तक मैं इसका पूरा टेस्टिंग करता हूँ तब तक ये सही से वर्क कर रहा होता है, बाकी तो कोई इशू है ही नहीं। इसको कैरेक्टर को मैं सामने लेके जाने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा मेरे को लैगी फील होता है, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करता हूँ कि इसको थोड़ा सामने लेकर जाऊँ। और जैसे ही मैं इसको सामने लेके जाता हूँ इसकी स्किल्स आ जाती है, जिससे ये अपने आप को फास्ट मूव कर सके एंड डॉच कर सके। तो यहाँ पर मैं एक मगरमच्छ या क्रीचर, क्रोकोडाइल, पता नहीं अजीब सा क्रीचर है वो, अजीब सा क्रीचर यहाँ पर आ जाता है सामने की तरफ और अटैक चालू बिना देरी के। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से अटैक करना पड़ता है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मशक्क़त करनी पड़ती है उसको मारने के लिए, मतलब डिफेट करने के लिए। ज़्यादा नहीं करनी पड़ती, बस थोड़ा सा करना पड़ता है, ज़्यादा यहाँ पर मगजमारी करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में यहाँ पर स्वाड मिल जाती है, तो ये स्वाड के साथ में हम लोग कैरेक्टर को लेके जा रहे हैं आगे की तरफ। और यहाँ पर एक नहीं बल्कि तीन तीन मगरमच्छ, मगरमच्छ डायनासोर क्रीचर, क्या बोलना है बोलो, तो वो तीनों के तीनों मिलके इसके ऊपर अटैक कर रहे होते हैं। और इसको डॉज करके इसके स्किल्स को मैं यूज़ कर रहा होता हूँ। इसके स्किल्स पे हर स्किल्स की तरह नेटमार्बल का जो गेम्स है उसके हर स्किल्स पे कूल डाउन ड्यूरेशन लग जाता है कि इतने इतने सेकंड्स तक तुम लोग को वेट करने के बाद में वापस स्किल्स को री यूज़ कर सकते हो। और उसका जो स्किल कूल डाउन है वो उतने उतने सेकंड्स का होता ही है नेटमार्बल के हर एक गेम्स में, चाहे तुम नेटमार्बल का कोई भी गेम खोल लो, हर गेम में ये दिखेगा।
हम्म, हर गेम में दिखेगा। अब आता है यहाँ पर मैं बड़ा वाला क्रीचर। बड़ा वाला क्रीचर यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ब्रूटल लग रहा है, अनकंट्रोल लग रहा है, एंग्री लग रहा है और ज़्यादा एविलनेस के साथ लग रहा है। तो यहाँ पर मैं बेसिकली एक लड़की का आइकॉन आया हुआ है, उस लड़की के आइकॉन को अगर यहाँ पर मैं रिवील करता हूँ या रिलीज़ करता हूँ तो वो लड़की यहाँ पर हीलिंग प्रोवाइड करेगी। और उसके साथ में एक लड़का आया हुआ है जो कि ऑरेंज कलर का बालों वाला है, जिसने एक ही बार में उस क्रीचर को ख़त्म कर दिया। वाह बेटा वाह, मौज कर दी। उसके बाद में यहाँ पर सात आठ लोगों की टीम होती है, जहाँ पर सामने एक बहुत बड़ा दरवाज़ा होता है किसी डायमेंशन या पोर्टल का। उसके अंदर में यहाँ पर हमें हाथ टच करके इसको बेसिकली खोलना होता है, पुश करके। तो खोलते आओ भैया बहनों, साथ मिलके मुसीबत को बुलावा दे।
चीटिंग करता है तू। चीटिंग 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 करता है तू।
और मुसीबत को बुलावा देते देते ये लोग सामने की तरफ जाते हैं और हमारा जो गेम है वो एक और बार लोड करता है। ये साला लोडिंग किस ज़माने में ख़त्म होगा मालूम नहीं। उसके बाद में यहाँ पर मैं बैकग्राउंड की जो जितने भी टॉर्च होती है या भट्टी होती है वो भट्टी चालू हो जाती है। और यहाँ पर मैं काफ़ी सारे पता नहीं अजीब अजीब तरीके के लोग होते हैं जिनके हाथ में स्वॉर्ड होती है, कुछ अजीब तरीके की ड्रेसेस है, उनके हाथ में अजीब तरीके की स्वॉर्ड होती है। और यहाँ पर मैं पीछे की तरफ में डोर की तरफ में आवाज़ आता है, वहाँ पर भी सब लोग पलट के देखते हैं कि एक्चुअली वहाँ पर कौन है क्या है। और जैसे ही वो पलट के देखता है वहाँ पर मैं उसे शॉक लगता है और यहाँ पर शॉकिंग मोमेंट, अचानक से वो स्टैचू की मूर्ति, उसकी फेस टर्न डेविल हो जाती है। और उसके बाद यहाँ पर मैं सारे के सारे वहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं। उसके स्टैचू के अंदर से काफ़ी ज़्यादा खतरनाक वाली रेड कलर की लेज़र निकलती है जो पूरे तरीके से सबको ख़त्म कर देती है। जबकि ये स्टैचू बल्कि कोई लिविंग बीइंग था जो कि एविल बनकर इन लोगों का वेट कर रहा था इनके आने की। और वहाँ पर जितने भी बंदे गए थे, आठ दस बारह बंदे, उन सबको बेरहमी से ख़त्म कर दिया गया। वाह भाई वाह, क्या गेम है, वाह। बच्चों के लिए ऐसे गेम बनाते हो जिसके अंदर में ब्रूटल। और ये ऑरेंज वाला बंदा लगता है कुछ ज़्यादा ही एविल पर्सन का है। और मेन जो प्लान था इनको लोग यहाँ पर लेके आने का और मरवाने का, उस ऑरेंज वाले बंदे का ही काम था। तो इस पूरे चीज़ का जो विलन था वो विलन और कोई नहीं, ये ऑरेंज बाल वाला आदमी था। तो देखना पड़ेगा अब ये किस तरीके से प्रेजेंट करते हैं इस चीज़ को। तो यहाँ पर मैं कुछ फोर थ्री सेकंड्स का एक्सेप्ट will be decline वगैरह कुछ तो आया था नोटिस, उसको मैंने यहाँ पर एक्सेप्ट कर दिया है। और आगे जाके यहाँ पर ये स्टोरी लाइन और एक्सप्लेन करेगा, ठीक है। Congratulation you have the become a player, okay ठीक है। हम टच करके आगे नोटिस करके बढ़ जाते हैं। और यहाँ पर मैं स्क्रीन जो है ब्लैंक होके वापस चालू हो जाती है।
ये काला कौन है पता नहीं, काला काला मुर्गा काला कुत्ता पता नहीं क्या चीज़ है। ये बड़ी स्पीड से आगे भाग रहा हुआ है और हम लोग यहाँ पर देखेंगे आगे कि ये क्या चीज़ है। ये वापस से वही मिशन हमें प्ले करने लगा रहा है जो अभी हमने रिसेंटली प्ले किया था, और उसके अंदर ये चांस चैप्टर वन, चैप्टर वन हमसे ये फिर से प्ले करवा रहा है। लो बोलो, यहाँ पर ये लड़का बुरा सपना देख के सोच के समझ के उठ गया है। ओ this is all dream and I am in a hospital, so you resign. ठीक है, मेरे को कुछ पढ़ने का मौका ही नहीं मिला। इसकी स्टोरी लाइन बहुत ज़्यादा फास्ट है, थोड़ा समझने में अंडरस्टैंड करने में टाइम जाएगा। मैं गेम की बुराई नहीं कर रहा, लेकिन ये नेटमार्बल के हाथ में जब तक ये गेम है, गेम की बैंड बजती रहेगी और इसमें नो डाउट ये गेम कुछ मारो फ्यूचर फाइट जैसा ही हो जाएगा आने वाले कुछ सालों में। Comic card material based farming game है, तो चलने के बहुत कम चांसेस है। एंड यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसका हाल होने वाला है। अब यहाँ पर देखते हैं इसके स्टोरी लाइन आगे। तो यहाँ पर काफ़ी बार मेरा मोबाइल यहाँ पर क्रैश किया, उसको बाद में बार बार रिस्टार्ट किया और रिस्टार्ट करके यहाँ पर वापस से रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हम लोग देखने वाले कि किस तरीके से ये अभी आगे और काम करने वाला है। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं इस तरह में कि ये किस तरीके से काम करेगा। चलना बे, वापस से स्क्रीन ब्लैंक हो गई है एंड कुछ मिशन स्टार्ट हो रहा है। ओके, अगेन यहाँ पर मैं वही सेम चैप्टर जिसके अंदर में हमें कंफर्म करना है। यहाँ पर कुछ स्नेक टाइप क्रीचर आएंगे जो पॉइजन फेंक रहे हैं, तो उसके पॉइजन से हमें बचना है, डॉज करना है और इनके ऊपर में कुछ स्पेशल अटैक और स्पेशल स्किल्स का इस्तेमाल करते हुए इनको डिफेक्ट करना है। ओके, तो स्क्रीन पे काफ़ी बार टैप करना पड़ रहा है, लेकिन इस बीच में मेरा मोबाइल जो है काफ़ी ज़्यादा हीट कर रहा है और पता नहीं SOLO LEVELING ओपन करते ही या उसके जो स्टोरी मोड है वो मैं खेल रहा था, तो खेलते खेलते काफ़ी ज़्यादा मेरा मोबाइल जो है ओवर हीट कर रहा है। पता नहीं क्यों, तुम लोग का भी ओवर हीट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी तो मेरा इसमें तो काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से ओवर हीट कर रहा है, तुम्हारे इसमें कर रहा है नहीं कर रहा है मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड तुम्हारा प्रोसेसर कौन सा है और सॉफ्टवेयर कौन सा है और एंड्रॉयड वर्जन कौन सा है, जीपीयू क्या है मोबाइल में और मोबाइल का मॉडल कौन सा है, ये मुझे नीचे बताना मत भूलना, ताकि मुझे पता चल सके कि तुम्हारे पास में चल रहा है कि नहीं चल रहा है सही से प्रॉपरली, और क्यों नहीं चल रहा, क्या इशू आ रहे हैं, वो मैं एग्जैक्ट प्रॉब्लम ढूंढ सकूँ। तो ये वापस से स्क्रीन ब्लैक हो गया, इस वजह से SOLO LEVELING मुझे अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। Sorry but to say uninstall.